गुर्जर प्रतिहार कला की प्रमुख विशेषताएँ। परिचय। गुर्जर प्रतिहार कला के अवशेष हरियाणा और मध्य भारत के एक विशाल क्षेत्र में देखे जा सकते हैं। इस युग में गुर्जर प्रतिहारों द्वारा निर्मित मंदिर स्थापत्य और कला की सबसे बड़ी विशेषता इसकी अलंकरण शैली है। गुर्जर प्रतिहार कला भारतीय कला और वास्तुकला में एक महत्वपूर्ण अध्याय है, जो मुख्यतः 8वीं से 11वीं शताब्दी के बीच विकसित हुई। गुर्जर प्रतिहार वंश ने अपने शासनकाल के दौरान कई महत्वपूर्ण कला और स्थापत्य कार्यों का संरक्षण और विकास किया। इनकी कला की प्रमुख विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। एक, वास्तुकला। गुर्जर प्रतिहार काल में मंदिर निर्माण की विशेष शैली विकसित हुई। इन मंदिरों में गर्भगृह, अंतराल, मंडप और शिखर जैसी संरचनात्मक इकाइयाँ प्रमुख थीं। खजुराहो के मंदिर, विशेष रूप से कंदरिया महादेव मंदिर, इस कला के उत्कृष्ट उदाहरण हैं। शिखर ऊंचे और अत्यधिक सजावटी होते थे, जो एक प्रकार के पिरामिड की तरह होते थे। दो, मूर्तिकला। इस काल की मूर्तिकला में देवी देवताओं, विशेष रूप से विष्णु, शिव और दुर्गा की मूर्तियाँ प्रमुख थीं। मूर्तियों की विशेषताएँ स्पष्ट रूप से नक्काशीदार चेहरे, गहन भाव भंगिमा और जटिल अलंकरण होती थीं। मूर्तियों में मानव आकृतियों के साथ साथ मिथकीय प्राणियों और पशुओं की भी जटिल और सुंदर प्रतिमाएँ बनाई गईं। थ्री, अलंकरण। गुर्जर प्रतिहार कला में मंदिरों की दीवारों और स्तंभों पर जटिल नक्काशी और अलंकरण देखे जाते हैं। इनमें फूलों की बेलें, ज्यामितीय डिजाइन और धार्मिक कथाओं को चित्रित करने वाले दृश्य शामिल होते हैं। चोर, धार्मिक और सांस्कृतिक प्रभाव। गुर्जर प्रतिहार काल की कला पर हिंदू धर्म का गहरा प्रभाव था। मंदिरों की वास्तुकला और मूर्तियों में धार्मिक तत्व स्पष्ट रूप से परिलक्षित होते हैं। इसके साथ ही समाज के सांस्कृतिक और सामाजिक जीवन की झलक भी इस कला में देखी जा सकती है। पांच, अर्थकामक वास्तुकला। गुर्जर प्रतिहारों के समय की स्थापत्य कला में सामरिक और रक्षात्मक निर्माण भी शामिल थे। किले और गढ़ प्राचीन स्थापत्य के महत्वपूर्ण भाग थे, जो उनके सामरिक कौशल और रक्षा प्रणाली को दर्शाते थे। निष्कर्ष। गुर्जर प्रतिहार कला भारतीय इतिहास में कला और संस्कृति के विकास के एक महत्वपूर्ण चरण का प्रतिनिधित्व करती है। उनकी रचनाएँ न केवल धार्मिक आस्था की अभिव्यक्ति थीं, बल्कि उन्होंने भारतीय स्थापत्य और मूर्तिकला के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया।